Hello everyone, welcome to my YouTube channel. आप सभी का स्वागत है हमारे आज के इस वीडियो में। और फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम बात करेंगे एएलपी वैकेंसी को लेकर। जैसा कि आप लोगों को पता है कि लगातार Tweeter Campaign पिछले एक हफ्ते से चल रहा है और कल के Tweeter Campaign की अगर बात करें तो कल हालांकि इतनी बड़ी संख्या में छात्रों का, टीचर्स का सपोर्ट तो नहीं मिला, लेकिन उसके बावजूद भी सात लाख से ज़्यादा ट्वीट हुए और उसके बाद भी किसी मीडिया ने या फिर आप कह सकते हैं कि गवर्नमेंट ने कोई रिस्पॉन्ड नहीं किया है। और गवर्नमेंट के रिस्पॉन्स की तो बात अलग है, यहाँ पर कोई भी मीडिया इसको कवर नहीं करना चाहता है क्योंकि कहीं ना कहीं ये सरकार की नाकामयाबी को शो करता है। तो चलिए इस वीडियो में बात करते हैं कि ये जो सात लाख ट्वीट हुए हैं उसके बाद आ, सरकार का जो एक जुमला है वो सामने आया है और दो लाख इक्यानवे हज़ार नए पदों की बात कही जा रही है Railway में, लेकिन जो एएलपी की वैकेंसी है उसको बढ़ाने को लेकर कोई भी ऑफिशियल अपडेट नहीं है। तो चलिए इस वीडियो में बात करते हैं कि आगे का क्या सिनेरियो बनने वाला है। अब कोई Tweeter Campaign नहीं होगा क्योंकि Tweeter Campaign बहुत हो चुका है और अब सिर्फ और सिर्फ फिजिकल प्रोटेस्ट होगा। तो क्या-क्या अपडेट है चलिए इस वीडियो में देखते हैं। उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। फ्रेंड्स, आगे बढ़ने से पहले आप लोगों को बता दूं, टेक्स्ट बुक की तरफ से गणतंत्र दिवस ऑफर अभी चल रहा है, जिसमें ईयरली टेक्स्ट बुक का जो पास है वो आपको मिनिमम प्राइस में मिल जाएगा सिर्फ वन सेवेंटी नाइन में, और ईयरली टेक्स्ट बुक पास प्रो जो है वो टू सिक्सटी नाइन में आपको मिल जाएगा। तो अभी बेस्ट टाइम है इसको परचेज करने का। साथ ही मैं आपको बता दूं, आ, दो हज़ार अट्ठारह के एएलपी में चालीस हज़ार से ज़्यादा सिलेक्शन टेक्स्ट बुक ने दिलाए थे। बयासी परसेंट से ज़्यादा जो क्वेश्चन है वो टेक्स्ट बुक की तरफ से आए थे। सेम इंटरफेस रहता है एग्जाम वाला, तो इसको आप लोग परचेज जरूर करें। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। EG10 code का आपको यूज़ करना है परचेज करते टाइम, जिससे आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाए। साथ ही हंड्रेड परसेंट रिफंड का भी आपको यहाँ पे चांस मिल रहा है। तो बेस्ट टाइम है इसको परचेज करने का, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं। तो देखिए, जब से एएलपी की वैकेंसी आई है उसके बाद से लगातार जो है वो Tweeter Campaign किया जा रहा है। सबसे पहला जो Tweeter Campaign हुआ था बीस लाख से ज़्यादा ट्वीट हुए। उसके बाद थोड़ा सा इम्पैक्ट देखने को मिला, राहुल गांधी ने उसको रीट्वीट किया, कुछ विपक्ष के नेताओं ने उस मुद्दे को उठाया, तो थोड़ा सा आप लोग कह सकते हैं कि सरकार तक बातें जा चुकी थी। लेकिन उसके बाद से लगातार Tweeter Campaign हो रहा है और कल भी Tweeter Campaign हुआ, increase railway ALP technician vacancy, लेकिन उसके बाद भी किसी मीडिया ने ना तो इसको कवर किया है और ना ही सरकार की तरफ से कोई अपडेट आया है। लगभग सभी जो नामी टीचर्स हैं, जिनकी आप कह सकते हैं कि लाखों में, आ, मिलियंस में सब्सक्राइबर हैं, फॉलोअर्स हैं, उन्होंने वीडियोस बनाए हैं, जैसा कि स्क्रीन पर आप लोग देख रहे हैं। अब इतनी बड़ी संख्या में, आ, ट्वीट्स हुए, इतनी बड़ी संख्या में विरोध हो रहा है, लेकिन उसके बाद भी सरकार यहाँ पे कोई अपडेट नहीं दे रही है। कल आप लोग देख सकते हैं सात लाख सत्तावन हज़ार से ज़्यादा ट्वीट हुए, उसके बाद भी कोई रिस्पॉन्स नहीं है। तो देखो, कहीं ना कहीं जो Railway है वो छात्रों को मजबूर कर रहा है कि वो सड़कों पर उतरे और जो है फिजिकल प्रोटेस्ट करे, और बिल्कुल ऐसा ही होने जा रहा है। यहाँ पर जो है सत्ताईस तारीख को छात्रों की तरफ से ही आ, फिजिकल प्रोटेस्ट का आह्वान किया गया है और विपिन सर ने इसके समर्थन में वीडियो भी बनाया। वैसे मैक्सिमम टीचर्स जो हैं वो इसके समर्थन में वीडियो नहीं बनाएंगे, कुछ एक दो टीचर हैं जो इसमें वीडियो ही बनाएंगे, बाकी प्रेजेंट तो शायद कोई भी नहीं होगा। तो देखो, जब जब यहाँ पर फिजिकल प्रोटेस्ट हुआ है वो छात्रों ने ही किया है और उसके रिजल्ट भी देखने को मिले हैं। टीचर्स आपका साथ नहीं देंगे, ये बात बिल्कुल कंफर्म है। अब चलिए मैं आपको दिखाता हूँ कि कल के Tweeter Campaign के बाद जो है गवर्नमेंट की तरफ से क्या जुमला बाहर आया है।
तो देखिए, दैनिक भास्कर की तरफ से ये एक आर्टिकल प्रिंट हुआ जिसमें बोला गया है कि 38 मंत्रालय और विभागों में होगी भर्ती, और ये लेटेस्ट ही है, पुराना नहीं है। यहाँ पर बताया गया कि यूपीएससी और एसएससी में ग्रुप ए गजेटेड ऑफिसर जो होते हैं उसमें तेईस हज़ार पाँच सौ चौरासी पदों पर भर्ती होगी। उसके बाद ग्रुप बी गजेटेड में कैटेगरी में छब्बीस हज़ार दो सौ बयासी पदों पर भर्ती होगी। ग्रुप सी के नॉन गजेटेड कैटेगरी में आठ लाख छत्तीस हज़ार पदों पर भर्ती होगी। देखो, हमारी जो गवर्नमेंट है ना, ये लाखों में इस तरह से करोड़ों में बात करती है। दो करोड़ रोजगार देने की भी कभी बात हुई थी, ठीक है, और दो करोड़ तक ये नंबर कभी गया ही नहीं। और यहाँ पर भी आप देख सकते हैं लाखों में बात होती है और हज़ारों में वैकेंसी निकलती है। एएलपी की भी बात लाखों में हो रही थी, लेकिन क्या मिला, पाँच हज़ार वैकेंसी। अब Railway में इन्होंने क्या बोला है यहाँ पर, ग्रुप सी के दो लाख इक्यानवे हज़ार पदों पर भर्ती होगी, ये बोला जा रहा है। अब ग्रुप सी में कौन-कौन आता है, एक तो आपके लेवल वन यानी कि ग्रुप डी वाले सारे ग्रुप सी में आते हैं, एनटीपीसी ग्रुप सी में आता है, एएलपी टेक्नीशियन ग्रुप सी में आता है, गुड्स गार्ड, स्टेशन मास्टर, ये सारे आपके ग्रुप सी में आते हैं। तो बोला जा रहा है कि अब दो लाख इक्यानवे हज़ार पदों पर हम भर्ती देंगे, ठीक है। तो एक तरह का ये जुमला ही आप कह सकते हैं। रक्षा मंत्रालय में कहा जा रहा है कि ग्रुप बी के नॉन गजेटेड के उनतालीस हज़ार तीन सौ छियासठ पदों पर भर्ती होगी। ग्रुप सी के दो लाख चौदह हज़ार हैं। गृह मंत्रालय में ग्रुप सी के नॉन गजेटेड कैटेगरी के एक लाख इक्कीस हज़ार पद हैं, ठीक है। तो इस तरह से ये चीज़ें प्रिंट कराई जा रही हैं। और ये जो हमारा मीडिया है कभी भी छात्रों की बात को नहीं उठाता है, क्योंकि ये आपको पता है कि गवर्नमेंट के प्रेशर में ही पूरा मीडिया काम करता है। तो ये नया जुमला यहाँ पे बाहर आया है, लेकिन मैं आपको बता दूं ऐसा कुछ होने वाला नहीं है और एकमात्र रास्ता फिजिकल प्रोटेस्ट ही बचा है। कल सत्ताईस तारीख को स्टूडेंट ने जो है फिजिकल प्रोटेस्ट रखा है। तो सिर्फ मेरा सजेशन सिर्फ इतना रहेगा आप लोगों के लिए, क्योंकि देखो यहाँ पर अगर फिजिकल प्रोटेस्ट उग्र होता है तो वहाँ पर जो शरीफ छात्र होते हैं, जो बिल्कुल शांतिपूर्ण तरीके से धरना करते हैं, वो लोग यहाँ पे फंस जाते हैं। एनटीपीसी वाले मैटर में हमने देखा पाँच स्टूडेंट फंसे थे, ठीक है, बहुत उनको दिक्कत हुई। एक स्टूडेंट उसमें सीरियल सिलेक्टेड भी था, वो वहाँ पर सिलेक्शन लेने के बाद भी जॉब उसको नहीं मिल पाई और I think अभी तक जो है केस वगैरह चल रहे हैं। तो जो भी आप लोग करेंगे वो संवैधानिक तरीके से करना है। वैसे प्रोटेस्ट आपको पता है कि उग्र होने के चांसेस बहुत ज़्यादा रहते हैं। बाकी इस जुमले के बारे में आप लोग क्या कहते हैं, क्या यहाँ पर Railway में दो लाख इक्यानवे हज़ार वैकेंसी आपको फ्यूचर में देखने को मिलेगी या फिर नहीं, उसके बारे में आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।